नमस्कार, स्वागत है आप सभी का हमारे इस यूट्यूब चैनल में। आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे आत्मनिर्भर भारत अभियान के बारे में। पूरी डिटेल डिटेल के साथ हम बात करेंगे कि यह जो आत्मनिर्भर भारत अभियान है है क्या तथा इसकी क्या-क्या खास बातें हैं तथा उन बिंदु पे हम ज़्यादा फोकस करेंगे जो आपके एग्जाम्स के लिए काफ़ी इम्पॉर्टेंट हैं। तो जैसा कि आप सभी को पता है, हाल ही में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी के द्वारा 20 लाख करोड़ रुपए का आर्थिक पैकेज घोषित किया गया है। तो इस आर्थिक पैकेज के बारे में भी हम बात करेंगे कि इस आर्थिक पैकेज से कौन-कौन से वर्ग लाभान्वित होंगे, कौन-कौन से सेक्टर इस आर्थिक पैकेज से लाभान्वित होंगे। पूरी डिटेल के साथ इस वीडियो में हम बात करेंगे तथा हम उन्हीं पॉइंट्स पे, उन्हीं बिंदुओं पे ज़्यादा प्रकाश डालेंगे जो कि एग्जाम्स के लिए इम्पॉर्टेंट होंगे। तो यहाँ पे आप देख रहे हैं, ये जो न्यूज़ है डायरेक्ट पीआईबी की साइट से ली गई, यानी कि जो हमारा प्रेस इंफॉर्मेशन ब्यूरो है और हमारा जो इसको हिंदी में हम कहते हैं जो हमारा पत्र सूचना कार्यालय है, यहाँ से ये न्यूज़ ली गई है। तो ये हंड्रेड परसेंट ऑथेंटिक न्यूज़ है, तो इस वीडियो का बिल्कुल ध्यान से देखिएगा। यहाँ पे आप देख रहे हैं वित्त मंत्री निर्मला सीतारमण जो हमारी हैं, उन्होंने कोविड नाइन्टीन के खिलाफ भारतीय अर्थव्यवस्था की लड़ाई में व्यवसाय, विशेषकर एमएसएमई हो गए हमारे जो सेक्टर हैं एमएसएमई के, यानी कि हमारे जो सूक्ष्म लघु और मध्यम उद्योग हैं, को राहत और ऋण संबंधी सहायता देने के लिए अहम घोषणा उनके द्वारा हाल ही में कर दी गई है। तो इन्हीं घोषणाओं के बारे में हम वन बाय वन करके बात करेंगे। आइए देख लेते हैं कौन-कौन सी घोषणाएं पहले की गई हैं, उसके बाद हम आगे बढ़ेंगे। तो सबसे पहले हाल ही में घोषणा की गई है, हमारी जो वित्त मंत्री उन्होंने घोषणा की है एमएसएमई यानी कि हमारा जो सूक्ष्म लघु और मध्यम उद्योग है, एमएसएमई को हम बोलते हैं सूक्ष्म। आप याद रखिएगा एमएसएमई का मतलब होता है सूक्ष्म लघु व मध्यम उद्योग। तो आप इसे याद रखिएगा एमएसएमई सहित व्यवसायों के लिए जो है 3 लाख करोड़ रुपए की आपातकालीन कार्यशील पूंजी की जो है घोषणा की गई है। इसके बाद कर्ज बोझ से दबे एमएसएमई के लिए बीस हजार करोड़ रुपए का प्रावधान अप्रधान ऋण की भी घोषणा की गई है। उसके बाद एमएसएमई फंड्स ऑफ फंड्स के बारे में जो है इसके लिए जो एमएसएमई फंड्स ऑफ फंड है के माध्यम से पचास हजार करोड़ रुपए की इक्विटी सुलभ कराई गई है। उसके बाद एमएसएमई की नई परिभाषा भी हाल ही में जो है वित्त मंत्री निर्मला सीतारमण के द्वारा जो है क्या की गई, तो एमएसएमई की नई परिभाषा भी बताई गई, उसके बारे में भी हम बात करेंगे। उसके बाद यहाँ पे आप देख रहे हैं 200 करोड़ रुपए तक की सरकारी निविदाओं के लिए कोई वैश्विक निविदा नहीं की जाएगी, यानी कोई कॉन्ट्रैक्ट नहीं किया जाएगा। उसके बाद जून, जुलाई व अगस्त 2020 के वेतन महीनों के लिए व्यावसायिक व संगठित कामगारों के लिए जो कर्मचारी निधि संबंधी सहायता है तीन माह के लिए बढ़ा दी गई है, इसके बारे में हम बात बात करेंगे। उसके बाद जो एम्प्लॉय प्रोविडेंट फंड है उसके द्वारा कवर किए जाने वाले सभी प्रतिष्ठानों के नियोक्ताओं और कर्मचारियों के लिए ईपीएफ अंशदान को अगले तीन महीने के लिए बारह परसेंट से घटाकर दस परसेंट किया गया, इसके बारे में बात करेंगे। उसके बाद हमारी जो <clears throat> N B F C N B F C का मतलब क्या होता है? नॉन बैंकिंग फाइनेंशियल कॉरपोरेशन। आप याद देखिएगा एनबीएफसी का मतलब होता है जो हमारे गैर बैंकिंग वित्तीय कंपनियां हैं। उसके बाद आपकी एचएफसी का मतलब क्या हो गया, जिसे भी आप याद रखिएगा, एचएफसी का मतलब आवास वित्त कंपनियां हो गया। उसके बाद एम एम एफ आई का मतलब क्या होता है, तो माइक्रो फाइनेंस सेक्टर। तो यहाँ पे आप देख रहे हैं तो वित्त मंत्री हमारी हैं जिन्होंने एनबीएफसी यानी कि हमारा जो गैर बैंकिंग वित्तीय कंपनियां हैं, उसके बाद एचएफसी हमारी जो आवास वित्त कंपनियां हैं, उसके बाद एमएफआई मतलब माइक्रो फाइनेंस सेक्टर है के लिए तीस हज़ार करोड़ रुपए की विशेष तरलता योजना की घोषणा की गई है। उसके बाद एनबीएफसी और एमएफआई की देनदारियों के लिए पैंतालीस हज़ार करोड़ रुपए की आंशिक ऋण गारंटी की भी घोषणा की गई है। उसके बाद हमारी जो डिस्कॉम यानी कि हमारी जो इलेक्ट्रॉनिक कंपनियां हैं, डिस्कॉम का मतलब क्या होता है, तो डिस्कॉम का मतलब हो जाएगा हमारी जो विद्युत सेक्टर है, हमारा जो इलेक्ट्रॉनिक्स का सेक्टर, हमारा जो विद्युत सेक्टर है उसके लिए नब्बे हज़ार करोड़ रुपए की तरलता सुलभ कराई गई है सरकार के द्वारा। उसके बाद ईपीसी और रियायत समझौते से जुड़े दायित्व सहित अनुबंधात्मक दायित्वों को पूरा करने के लिए छः माह तक का समय विस्तार देकर ठेकेदारों को भी राहत दी गई है तथा रियल इस्टेट परियोजनाओं को राहत, सभी पंजीकृत परियोजनाओं के लिए पंजीकरण और पूर्ण होने की तारीख को छः महीने तक का बढ़ाया गया, यानी कि जो ठेकेदार हैं उनको भी राहत दी गई इस पैकेज में। उसके बाद जो रियल इस्टेट परियोजनाएं हैं उसके तहत पंजीकृत परियोजनाओं के पंजीकरण और उनको पूर्ण होने के लिए जो है छः महीने का अतिरिक्त समय भी दे दिया गया है। तो ये सभी इंपॉर्टेंट पॉइंट हैं जो कल घोषित किए गए थे निर्मला सीतारमण के द्वारा, इन्हीं के बारे में हम पूरे डिटेल में बात करेंगे। इसके बाद यहाँ पे देख रहे हैं कुछ पॉइंट कौन-कौन से हैं। तो वित्त मंत्री हमारी जो निर्मला सीतारमण, उन्होंने वित्त वर्ष 2021 और 20 के लिए शेष अवधि के लिए स्रोत पर कर कटौती और स्रोत पर संग्रहित कर की दरों में 25% की कटौती की है तथा कर संबंधी विभिन्न अनुपालनों के लिए अंतिम तिथियां भी बढ़ा गई हैं।
जो टैक्स रिटर्न्स के नियम हैं उनको भी बढ़ा दिया गया है इस आत्मनिर्भर भारत अभियान में। तो इसके बारे में हम पूरे डिटेल में बात करेंगे, तो इस वीडियो का बिल्कुल ध्यान से देखिए। सबसे पहले आपको पता होगा, प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र मोदी जी के द्वारा हाल ही में 20 लाख करोड़ रुपए का आर्थिक पैकेज घोषित किया गया था। तो इसे आप याद रखिएगा, सबसे पहले कितने करोड़ रुपए का, तो 20 लाख करोड़ रुपए का विशेष आर्थिक पैकेज घोषित किया गया था, जो कि हमारी जीडीपी का 10% यानी हमारे जीडीपी के लगभग 10% के बराबर है 20 लाख करोड़ रुपए, जिसको हाल ही में घोषित किया गया था विशेष आर्थिक पैकेज के रूप में। किसके द्वारा, तो प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी के द्वारा। तो आप इसे याद रखिएगा। तथा प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी ने आत्मनिर्भर भारत अभियान के लिए स्पष्ट आह्वान किया तथा आत्मनिर्भर भारत अभियान के इन्होंने पांच पिलर यानी कि जो फाइव पिलर्स होते हैं, पांच स्तंभ होते हैं, उसके बारे में बात की। तो पांच स्तंभ कौन-कौन से हैं? अर्थव्यवस्था हो गई, हमारी इकोनॉमी हो गई, इंफ्रास्ट्रक्चर यानी कि अवसंरचना हो गया। ये आपके लिए इंपॉर्टेंट, इसे आप नोट डाउन कर लीजिएगा कि आत्मनिर्भर भारत के पांच स्तंभ कौन-कौन से हैं। तो अर्थव्यवस्था हो गई, उसके बाद अवसंरचना हो गया, उसके बाद सिस्टम हो गया, उसके बाद युवा आबादी, उसके बाद मांग यानी कि डिमांड। तो ये पांच आत्मनिर्भर भारत की पांच स्तंभ हैं। तो इसे आप याद रखिएगा कौन कौन से हैं। अर्थव्यवस्था यानी कि इकोनॉमी हमारी, अवसंरचना यानी कि इंफ्रास्ट्रक्चर, प्रणाली यानी कि सिस्टम, युवा आबादी और उसके बाद मांग यानी कि डिमांड। तो ये पांच स्तंभ हैं आत्मनिर्भर भारत के। तो इसे आप याद रखिएगा, ये आपके एग्जाम में डायरेक्टली पूछा जा सकता है। उसके बाद कौन इंपॉर्टेंट पॉइंट है जो आपके लिए इंपॉर्टेंट है, तो यहाँ पे देख रहे हैं जो हमारी वित्त मंत्री है निर्मला सीतारमण, इन्होंने अनिवार्य रूप से लक्ष्य मतलब कहा कि अनिवार्य रूप से लक्ष्य एक आत्मनिर्भर भारत का निर्माण करना है। यही कारण है कि आर्थिक पैकेज को आत्मनिर्भर भारत अभियान नाम दिया गया है। श्री हमारी जो वित्त मंत्री हैं उन्होंने उन पांच स्तंभों का हवाला दिया जिन पर आत्मनिर्भर भारत की इमारत खड़ी होगी। तो पांच स्तंभ मैंने आपको बता दिया, जो फाइव पिलर्स थे उसके बारे में मैंने आपको बता दिया। ये हंड्रेड परसेंट आपके एग्जाम में पूछे जाएंगे, तो इन्हें आप जरूर नोट डाउन कर लीजिएगा कि पांच पिलर्स कौन-कौन से हैं, ये हंड्रेड परसेंट आपके एग्जाम में पूछे जाएंगे। तो इसी के बारे में यहाँ पे बताया जा रहा है कि जो वित्त मंत्री हमारे हैं सीतारमण जी, उन्होंने उन पांच स्तंभों का हवाला दिया जिन पर आत्मनिर्भर भारत की जो इमारत है वो खड़ी होगी। इसके साथ ही उन्होंने कहा कि हमारा फोकस भूमि पर, श्रम, तरलता यानी कि लिक्विडिटी और कानून पर होगा। इसके बाद वित्त मंत्री ने अभी कहा कि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के नेतृत्व में सरकार सभी की बातें ध्यानपूर्वक सुनती, सुनती रही है और यह एक उत्तरदायी सरकार है। अत-, अंत में यह 2014 से लेकर अब तक लागू किए गए कुछ सुधारों को स्मरण कराने की दृष्टि से बिल्कुल उपयुक्त समय है। तो ये भी आपके लिए एग्जाम के लिए इंपॉर्टेंट नहीं है। तो इसके बाद यह जो विशेष आर्थिक पैकेज है, इस विशेष आर्थिक पैकेज में जो है गरीब कल्याण योजना को भी सम्मिलित किया गया। तो गरीब कल्याण योजना के तहत क्या क्या घोषणाएं की गई इसके बारे में हम बात करेंगे। यहाँ पे आप देख रहे हैं प्रधानमंत्री जो गरीब कल्याण योजना है इसकी शुरुआत लॉकडाउन जब वन हमारा स्टार्ट हुआ था, जो हमारा लॉकडाउन वन का समय स्टार्ट हुआ था, उसी समय जो है प्रधानमंत्री गरीब कल्याण योजना की घोषणा कर दी गई थी। तथा अब जो आत्मनिर्भर भारत अभियान की घोषणा की गई उसमें भी जो है गरीब कल्याण योजना के लिए विशेष आर्थिक पैकेज को मंजूरी दे दी गई है। तो इसके बारे में भी हम पूरे डिटेल में बात करेंगे। प्रधानमंत्री गरीब कल्याण योजना के तहत क्या-क्या घोषणाएं की गई हैं, तो इसे भी आप याद रखिएगा कि प्रधानमंत्री जो गरीब कल्याण योजना है इसकी जो घोषणा है ये लॉकडाउन वन के समय ही की गई थी। इसके बाद हमारी जो वित्त मंत्री हैं इन्होंने उन उपायों की घोषणा की जिनका उद्देश्य कारोबारी गतिविधियों को फिर से शुरू करना है, अर्थात कर्मचारियों और नियोक्ताओं, व्यवसाय विशेषकर एमएसएमई सेक्टर यानी कि हमारा जो सूक्ष्म लघु और मध्यम उद्यम है को फिर से उत्पादन कार्य में संलग्न करना, कामगारों को फिर से लाभकारी रोजगारों से जोड़ना और गैर बैंकिंग वित्तीय कंपनियाँ यानी कि जो हमारी एनबीएफसी है कंपनियाँ यानी कि नॉन बैंकिंग फाइनेंशियल कॉरपोरेशन जो हमारे हैं, नॉन हमारे जो गैर वित्तीय कंपनियाँ हैं, उसके बाद आवास वित्त कंपनियाँ हमारी एचएफसी हो गई, उसके बाद हमारे जो माइक्रो फाइनेंस सेक्टर यानी कि हमारे जो एमएफआई सेक्टर है, माइक्रो फाइनेंस सेक्टर है और विद्युत सेक्टर को मजबूत करने के प्रयासों के बारे में भी इस पैकेज में बताया गया है। तो आइए पूरे डिटेल के साथ बात कर लेते हैं जो इम्पोर्टेंट इम्पोर्टेंट घोषणाएं की गई हैं इस जो पैकेज हाल ही में घोषित किया गया। तो सबसे पहले हम बात करेंगे जो प्रधानमंत्री गरीब कल्याण योजना थी उसके तहत क्या-क्या जो है घोषणा की गई है। सबसे पहले आइए उसके बारे में हम बात कर लेते हैं। तो यहाँ पे आप देख रहे हैं ये है पीआईबी यानी हमारा जो आत्मनिर्भर भारत है उसकी न्यूज़ है। तो यहाँ पे आप देख रहे हैं तो हमारे जो प्रधानमंत्री जी थे इसके बारे में मैंने आपको बता दिया, तो उन्होंने किस चीज़ की घोषणा की थी इसके बारे में मैंने आपको पूरे डिटेल से बता दिया। अगर आप इसको नोट डाउन करना चाहें तो नोट डाउन कर सकते हैं। आत्मनिर्भर भारत अभियान की घोषणा की गई थी तथा इसके पांच पिलर्स बताए गए थे, अर्थव्यवस्था, अवसंरचना, प्रणाली, हमारी जो युवा शक्ति है और उसके और डिमांड यानी मांग के बारे में ये पांच पिलर्स हैं जिसके आधार पे हमारी अर्थव्यवस्था खड़ी होगी। Economy, infrastructure, system, vibrant demography यानी कि हमारी जो युवा शक्ति है और डिमांड यानी कि मांग, ये पांच पिलर्स बताए गए थे आपके लिए सुपर इंपॉर्टेंट है, हंड्रेड परसेंट पूछे जाएंगे एग्जाम में। उसके बाद हमारी जो 20 लाख स्पेशल पैकेज की घोषणा की गई थी ये हमारी इकोनॉमी का 10 परसेंट के बराबर है। इसके बाद इस, इस यह जो पैकेज है यह cottage industry, MSME, labourers, middle class industries और अन्य वर्गों के लिए लाभान्वित ये यह जो विशेष पैकेज है लाभ, मतलब लाभ पहुंचाएगा। और उसके बाद हमारे जो प्रधानमंत्री हैं इन्होंने लोकल प्रोडक्ट्स यानी कि हमारे घरेलू उत्पादों को अधिक से अधिक उपयोग करने की इन्होंने हिदायत दी, यानी कि उन्होंने ज़्यादा जोर किस पे दिया कि हमारे जो देशवासी हैं अगर हमारी अर्थव्यवस्था को पुनः पटरी पर लाना है तो हमें जो है घरेलू उत्पादों का अधिक से अधिक उपयोग करना पड़ेगा, हमें अपने घरेलू सामानों को ही खरीदना पड़ेगा अगर हमें पुनः आत्मनिर्भर बनना है तो। तो इस पे विशेष रूप से जोर दिया गया था प्रधानमंत्री जी के द्वारा। इसके बाद जैसा कि मैंने आपको बताया, जो प्रधानमंत्री गरीब कल्याण योजना, इसके तहत क्या-क्या पैकेज दिया गया इसके बारे में बात कर लेते हैं। तो जो प्रधानमंत्री गरीब कल्याण योजना थी वन, वन मतलब जब लॉकडाउन स्टार्ट हुआ था तो उस समय इसमें क्या-क्या घोषणाएं की गई थी, तो insurance cover of 50 lakh per health workers, यानी जो हेल्थ वर्कर्स हैं कोरोना वायरस के समय, इस पेंडेमिक के समय काम कर रहे हैं, तो उनके लिए जो है 50 लाख का हेल्थ इंश्योरेंस घोषित किया गया था इस प्रधानमंत्री गरीब कल्याण योजना के तहत। इसे भी आप याद रखिएगा। इसके बाद 80 crore poor people given benefit of 5 K G wheat और rice per person for next 3 year, यानी अगले 3 महीनों तक जो है 5 किलो चावल या 5 किलो गेहूं पर पर्सन को मुहैया कराया जाएगा अगले 3 महीने तक। यह भी घोषणा की गई थी प्रधानमंत्री गरीब कल्याण योजना के तहत। इसके बाद 1 किलो दाल प्रत्येक घर को दी जाएगी अगले 3 महीने के, के मतलब अगले 3 महीने तक, यह भी घोषणा की गई थी। उसके बाद 20 करोड़ महिलाएँ जो हैं उनको जन धन उनके अकाउंट में पाँच पाँच सौ रुपये प्रति 3 महीने तक भेजे जाएँगे, यानी जो 20 जन धन योजना के तहत जो 20 करोड़ महिलाओं के खाते हैं उनके खाते में अगले 3 महीने तक 500 रुपये भेजे जाएँगे। उसके बाद gas cylinder free of cost भरा जाएगा 3 महीने तक, ये भी घोषणा की गई थी प्रधानमंत्री गरीब कल्याण योजना के तहत। उसके बाद इंक्रीज इन मनरेगा वेजेस, यानी मनरेगा का जो वेज था दिन भर का उसको बढ़ाकर 202 रुपये किया गया था। पहले यह, यह एक सौ बयासी रुपये था, अब इसको 202 रुपये कर दिया गया था प्रधानमंत्री गरीब कल्याण योजना के तहत। उसके बाद जो एक्स ग्रेसिया यानी कि जो राशि दी गई थी, एक्स ग्रेसिया का मतलब क्या होता है, कानूनी बाध्यता के बिना सद्भावना स्वरूप दिया गया धन। तो एक्स ग्रेसिया जो है यह एक हज़ार रुपये पुअर सिटीजन, पुअर विडोज और पुअर दिव्यांग, यानी डायरेक्ट जो गरीब लोग हैं, गरीब सिटीजन्स हैं, जो विधवाएँ हैं और जो गरीब दिव्यांग हैं, उनके खाते में डायरेक्ट एक हज़ार रुपये भेजे जाएँगे सरकार के द्वारा। तो ये जो लॉकडाउन वन स्टार्ट हुआ था तो उस समय ये घोषणाएँ की गई थी प्रधानमंत्री गरीब कल्याण योजना के तहत। इसे आप याद रखिएगा, हंड्रेड परसेंट आपके एग्जाम में पूछे जाएँगे। उसके बाद जब विशेष आर्थिक पैकेज की घोषणा की गई है तब जो प्रधानमंत्री गरीब कल्याण योजना है उसके दूसरे भाग में क्या-क्या घोषित किया गया इसके बारे में बात कर लेते हैं। तो यहाँ पे आप देख रहे हैं।
पीएम किसान योजना के तहत जो आठ दशमलव सात करोड़ किसान हैं उन सभी किसानों को पर किसान दो हज़ार रुपये पेड किया जाएगा। उसके बाद buildings and construction worker welfare fund allowed to be use to provide relief to workers, यानी जो buildings and construction worker welfare fund है उसका जो इस्तेमाल है वह जो दैनिक कामगार हैं उनको आर्थिक लाभ पहुंचाने के लिए किया जाएगा। उसके बाद जो है और क्या है, जो प्रोविडेंट फंड की राशि है उसको पचहत्तर परसेंट तक निकालने की घोषणा भी कर दी गई है इस मतलब जो विशेष आर्थिक पैकेज में। उसके बाद limit to limit of collateral free lending to be increase, मतलब बिना कोलेटरल फ्री मतलब बिना किसी बंधक कोई रखे, बिना कोई सिक्योरिटी रखे ही जो सेल्फ हेल्प ग्रुप्स की महिलाएँ हैं उनको जो है लोन है दस लाख से बीस लाख रुपए तक का दिया जाएगा। तो इसे भी आप याद रखिएगा, जो है दस लाख रुपए से ऋण को बढ़ा के बीस लाख रुपए कर दिया गया है जो सेल्फ हेल्प ग्रुप्स की महिलाएँ हैं उनके लिए, तो इसे भी आप याद रखिएगा। उसके बाद district mineral fund to be use for supplementing and augmenting facilities for medical testing and screening, यानी जो जो है डिस्ट्रिक्ट मिनरल फंड्स है इसका जो इस्तेमाल है वह मेडिकल टेस्टिंग और स्क्रीनिंग में किया जाएगा। तो यह जो विशेष घोषणाएं हैं ये की गई हैं प्रधानमंत्री गरीब कल्याण योजना पैकेज टू के तहत, तो इसे भी आप याद रखिएगा। इसके बाद अब हम अन्य योजनाओं के बारे में बात करेंगे जो हाल ही में घोषित की गई हैं। तो हमने एमएसएमई के बारे में पूरे डिटेल में बात कर, मतलब हमने प्रधानमंत्री गरीब कल्याण योजना के बारे में हमने पूरे डिटेल में बात कर ली है। अब हम बात करेंगे जो विशेष आर्थिक पैकेज है जो किसको किसको किस सेक्टर में दिया गया। तो एमएसएमई यानी कि हमारा जो सूक्ष्म लघु और मध्यम उद्योग है तथा उसके सहित व्यवसाय के लिए तीन करोड़ रुपए के आपातकालीन कार्यशील पूंजी की व्यवस्था की गई है। तो इसे आप याद रखिएगा। ये बस इतना जो पॉइंट है बस इतना आप याद रखिएगा, इतना ही आपके एग्जाम में पूछा जाएगा, इससे ज़्यादा नहीं पूछा जाएगा। इसके बाद कर्ज में दबे एमएसएमई के लिए जो है बीस हजार करोड़ रुपए का अप्रदान ऋण की घोषणा की गई, ये भी आपके एग्जाम में पूछा जा सकता है। तो बस जो पॉइंट हैं, जो बोल्ड पॉइंट हैं, उन्हें भी आप याद रखिएगा। बस इतने ही आपके एग्जाम में पूछे जाएंगे, इससे ज़्यादा आपके एग्जाम में पूछे जाने की संभावना बहुत ही कम है, यानी कि रेयर संभावना है। तो जितने बोल्ड पॉइंट होंगे जो आपके एग्जाम के लिए होंगे उन्हीं को आप याद रखिएगा, मैं आपको उन्हीं को बताते चल रहा हूँ। जहाँ आवश्यकता पड़ेगी मैं वहाँ पे आपको जो है डिटेल में भी बता दूंगा। इसके बाद MSME funds of fund, funds of fund सबसे पहले आप जानिए क्या होता है। तो फंड्स ऑफ फंड जो होता है ये स्टार्टअप के लिए होता है। किसके लिए? तो स्टार्टअप को बढ़ावा देने के लिए जो है फंड्स ऑफ फंड्स की घोषणा की गई थी। तो इसमें एमएसएमई के MSME funds of funds के माध्यम से जो है पचास हजार करोड़ रुपए की इक्विटी सुलभ कराई जाएगी। यानी एमएसएमई यानी कि सूक्ष्म लघु और मध्यम उद्योग में स्टार्टअप्स को बढ़ावा देने के लिए जो है पचास लाख करोड़ रुपए की जो इक्विटी है वह सुलभ कराई जाएगी। तो ये भी पॉइंट आपके लिए इंपॉर्टेंट है। इसके बाद एमएसएमई की जो नई परिभाषा है दी गई है क्या है, तो निवेश की सीमा बढ़ाकर एमएसएमई की परिभाषा को संशोधित किया गया है तथा टर्नओवर का एक अतिरिक्त मानदंड भी शामिल किया गया है एमएसएमई में, तथा विनिर्माण और सेवा क्षेत्र यानी सर्विस सेक्टर के बीच के अंतर को भी समाप्त कर दिया गया है। तो ये भी आपके लिए इंपॉर्टेंट है। उसके बाद एमएसएमई के लिए अन्य उपाय क्या किए गए हैं, तो एमएसएमई के लिए ई मार्केट लिंकेज को बढ़ावा दिया जाएगा जो व्यापार मेलों और प्रदर्शनियों के प्रतिस्थापन के रूप में काम करेगा। सरकार और सीपीएससी की ओर से जो है एमएसएमई को प्राप्य 45 दिनों में जारी किया जाए। अपने उतना आपके लिए इंपॉर्टेंट नहीं, इसे आप ध्यान मत दीजिएगा। उसके बाद दो हज-, मतलब सॉरी, दो सौ करोड़ रुपए तक की सरकारी निविदाओं के लिए कोई वैश्विक निविदा नहीं की जाएगी। ये ये आपके लिए इंपॉर्टेंट है। 200 करोड़ रुपए तक का जो गवर्नमेंट कॉन्ट्रैक्ट है उसके लिए कोई भी सर वैश्विक निविदा की जरूरत नहीं पड़ेगी। यानी कि क्या कहा जा रहा है इसमें, 200 करोड़ रुपए से कम मूल्य की वस्तुओं और सेवाओं की खरीद में जो है वैश्विक निविदा पूछताछ को नामंजूर करने के लिए सरकार के सामान्य वित्तीय नियमों में संशोधन किया जाएगा। इसके बाद व्यावसायिक और संगठित कामगारों के लिए कर्मचारी भविष्य निधि सहायता, इसमें क्या किया गया है, तो प्रधानमंत्री जो है गरीब कल्याण क्या है पी एम के पी एम जे प्रधानमंत्री, तो इसमें क्या कहा गया है, व्यावसायिक और संगठित कामगारों के लिए कर्मचारी निधि मतलब जो भविष्य निधि सहायता इसके रूप में जो है भारत सरकार ईपीएफ में नियोक्ता और कर्मचारी दोनों की ओर से वेतन में बारह से बारह से बारह बारह परसेंट की योगदान करती है और जून, जुलाई और अगस्त 2020 के वेतन महीनों के लिए जो है तीन माह तक का समय बढ़ाया जाएगा। यानी जो है ईपीएफ ईपीएफ है उसके तहत जो तीन माह का समय और बढ़ा दिया जाएगा और इसके तहत पच्चीस सौ करोड़ रुपए का कुल लाभ बहत्तर दशमलव दो दो लाख कर्मचारियों को मिलेगा। इसके बाद ईपीएफ यानी कि जो एम्प्लॉय प्रोविडेंट फंड है, अंशदान को नियोक्ताओं और कर्मचारियों के लिए तीन माह तक घटाया दिया, यानी ईपीएफ अंशदान को नियोक्ताओं और कर्मचारियों के लिए तीन माह तक का घटा दिया गया, मतलब तीन माह तक कोई भी अंशदान नहीं किया जाएगा ईपीएफ में। उसके बाद एनबीएफसी यानी कि हमारी जो नॉन बैंकिंग फाइनेंशियल कॉरपोरेशन, हमारी जो गैर वित्तीय कंपनियां हैं, उसके बाद एचएफसी है हमारे जो आवास वित्तीय कंपनियां, उसके बाद एमएफआई यानी कि हमारे जो माइक्रो फाइनेंस सेक्टर हैं के लिए तीन हज़ार सॉरी तीस हज़ार करोड़ रुपए की विशेष तरलता योजना की घोषणा की, कैसे भी आप याद रखिएगा। इसके बाद एनबीएफसी और माइक्रो फाइनेंस सेक्टर की देनदारियों के लिए पच्चा पैंतालीस हज़ार करोड़ रुपए के आंशिक ऋण की गारंटी योजना भी दी गई है ना। मतलब एन बी एफ सी में जितने भी हमारे मतलब जो उधार का दायरा बढ़ गया है एन बी एफ सी और माइक्रो फाइनेंस सेक्टर में, उसको चुकाने के लिए सरकार देगी पैंतालीस हज़ार करोड़ रुपए का आंशिक ऋण। इसके बाद डिस्कॉम यानी कि हमारे जो सर बिजली सेक्टर है, हमारा जो डिस्कॉम क्या होता है, हमारा जो विद्युत सेक्टर है, आप याद देखिएगा हमारा जो विद्युत सेक्टर है उसको हम डिस्कॉम कहते हैं। तो डिस्कॉम के लिए नब्बे हज़ार करोड़ रुपए की तरलता सुलभ कराई जाएगी, यानी डिस्कॉम के तहत जो है हमारे यानी हमारा जो पावर फाइनेंस कॉरपोरेशन है और रूरल इलेक्ट्रिफिकेशन कॉरपोरेशन है उसके तहत जो है नब्बे हज़ार करोड़ रुपए की तरलता उपलब्ध कराई जाएगी। इसके बाद आपका ठेकेदारों को राहत राहत दी गई है। ठेकेदारों मतलब रेलवे, यहाँ पे आप देख रहे हैं रेलवे, सड़क परिवहन और राजमार्ग मंत्रालय और सी पी डब्ल्यू डी जैसी सभी केंद्रीय एजेंसियों, ई पी सी और रियायत समझौते से जुड़े दायित्वों सहित अनुबंधात्मक दायित्वों को पूरा करने के लिए छः माह तक का समय का विस्तार दे दिया गया है। सभी ठेकेदारों के यानी अतिरिक्त समय का विस्तार दे दिया गया है छः महीने का, यानी जितने भी ठेकेदारों के काम बाकी हैं उनको पूरा करने के लिए छः माह तक का समय अतिरिक्त दे दिया गया है। उसके बाद रियल इस्टेट परियोजनाओं को राहत दी गई है। इसके तहत राज्य सरकारों को यह सलाह दी जा रही है कि रेरा, रेरा मतलब क्या होता है ये जानिए आप, तो रेरा का मतलब यहाँ पे है जो है रियल इस्टेट अधिनियम 2016। यह क्या है, रियल इस्टेट अधिनियम जो 2016 है उसके तहत अप्रत्याशित परिस्थितियों या आपदा अनुच्छेद का उपयोग करें। सभी पंजीकृत परियोजनाओं के लिए पंजीकरण और पूर्णतः तिथि छः माह तक बढ़ाई जाएगी तथा राज्य की परिस्थितियों के आधार पर तीन माह और बढ़ाया जा रहा है। रेरा के तहत विभिन्न वैधानिक अनुपालनों को भी एक साथ बढ़ाया जाएगा। व्यवसाय के लिए राहत दी गई है इसमें, और कर संबंधी प्रावधान ये आपके लिए इंपॉर्टेंट है। तो स्रोत पर कर या स्रोत पर संग्रहित कर की दरों में कटौती की गई है। निवासियों को होने वाली सभी गैर वेतनभोगी भुगतान के लिए टीडीएस दरों और स्रोत पर कर की दर में वित्त वर्ष 2021-20 की बीस, इक्कीस बीस की शेष अवधि के लिए निर्दिष्ट दरों में 25% की कमी की गई है। इससे पचास हजार करोड़ रुपए की तरलता सुलभ होगी। आकलन वर्ष 2020-21 के लिए जो है सभी आयकर रिटर्न्स की जो अंतिम तिथि थी 30 नवंबर 2020 तक बढ़ा दी गई, यानी इनकम टैक्स की इनकम टैक्स रिटर्न की जो तारीख है यह 30 नवंबर 2020 कर दी गई है। इसी तरह टैक्स ऑडिट की अंतिम तिथि भी 31 अक्टूबर 2020 तक बढ़ा दी गई है। तो ये भी आपके लिए इम्पॉर्टेंट है। तथा विवाद से विश्वास योजना के तहत अतिरिक्त राशि के बिना ही भुगतान करने की जो तारीख है वह 31 दिसंबर 2020 तक बढ़ा दी गई है। तो ये कुछ इम्पॉर्टेंट जो घोषणाएं थी जो हाल ही में वित्त मंत्री के द्वारा की गई आत्मनिर्भर भारत अभियान के तहत, उनके बारे में हमने बात कर ली है। I hope आपको वीडियो पसंद आया होगा। तो आज के लिए बस इतना ही। Thank you, thanks for watching, thank you.